Hello Friends, मैं आज आपको 2009 की White Night ये मूवी एक्स्प्रेन करने वाला हूँ ये एक Korean मूवी है, ये Murder Mystery, Thriller और Suspence इस सब का Combination है ये एक Suspence है, तो इसके Plot के बारे में बताना गलत होगा, तो directly dive in करते हैं इस मूवी के जो characters है, इनके नाम ज़रा difficult है, तो इसी वज़े से इनका नाम है बदल देने वाला हूँ तो आप इससे समझ लेजिएगा मूवी स्टार्ट होती है, और हमें दो characters हमारे introduce कराए गए है इसमें एक है Walter, और दूसरा है Skyler हाँ मैंने Breaking Bad के characters का नाम ही उसकिया है, क्योंकि मुझे Breaking Bad भी बहुत ही अच्छा लगता है और मेरे channel में मैंने सब कुछ उसे explain भी किया है, तो चलिए start करते है हम देखते हैं कि Walter होता है, एक आदमे का वो murder कर रहा है और इसी वक्त, Skyler एक अपने boyfriend के साथ intimate हो चुकी है ये scene यही खतम हो जाता है, और next scene में हमें police investigation दिखाई गई है ये जो investigation चल रही होती है, यहाँ एक police officer होता है, जो crime scene को investigate करता है जब वो बहार आता है, तो अपने superiors को वो कहता है, कि मुझे लगता है कि ये murder होगा यहाँ होती है, तो उन्हें लग रहा होता है कि ये society होगी, पर वो जो director होता है, उससे शक होता है कि ये murder है ये movie जो चल रही है, ये दो अलग-अलग time period में चलती है ये 15 साल पहले और 15 साल बाद इस तरह से भी movie चलती रहती है तो 15 साल बाद का, यानि कि जो present है, वहाँ का ये scene था फिर से हमें 15 साल पहले जो scene है, वो हमें next दिखाया गया है इसमें भी एक murder हुआ होता है, इस scene में भी एक murder के लिए कुछ police officer वहाँ जाते है यहाँ इस scene को investigate करने वाला, जो हमारा main character है, इसका नाम हम Hank रखेंगे Hank जब इस scene पर पहुँचता है, तो उसका forensic expert, यहाँ जो सब कुछ हुआ है, इसके बारे में सब कुछ बता देता है यहाँ एक आदमी का murder हो चुका होता है, और एक शाफ weapon से उसे मार दिया होता है जो murder करने वाला आय होगा, वो कहा से आय होगा फिर वो forensic वाला उसे कहता है, कि यह gymni से आय होगा, वहाँ एक gymni होती है, उस narrow pipe से वो आय होगा, ऐसा उससे बताता है फिर हैंक उसे पुछता है कि इससे कोन आ सकता है फिर उसे कहता है कुछ बच्चे थे जिने शीप में हैंगाउट करना आच्छा लगता है और ये एमेंडन शीप है तो इसलिए वो यहां हैंगाउट करने के लिए आए हुए थे तब ही इने बॉडी मिल चुकी थी इस क्राइम सीन पर फिर हैंग खो एक टेप भी मिल चाती है अब एक क्राइम सीन से वो अपने पुली स्टेशन में आ जाते है अपने पुली स्टेशन में आने के बाद उसका जो सुपिरियर होता है वो इस case पर discuss कर रहा होता है इस case में उन्होंने figure out क्या होता है कि जो suspect है वो एक औरत है ये वही औरत होती है जिसको जो आदमी मर चुका है वो हमेशा पैसे बेशता रहता था उस औरत का उस victim से connection था उन दोनों की relationship थी ये एक affair था क्योंकि victim की wife और लड़का दोनों थे पर ये affair वो उस औरत के साथ कर रहा था ये जो औरत होती है जो suspect होती है तो उसने उससे बहुत सारे बैसे भी लिये होते है तो पोलिस वालों को अब लग रहा होता है कि इसके पास motivate था और इस वज़े से ये इसको मास सकती है ये जो टैब उससे मिली होती है उसे ही सुन रहा होता है उसे इस theories में कुछ ज़्यादा interest नहीं होता फिर वो उससे डाटते है और जो suspect औरत है उसके पास उसे बेज देते है ये औरत जहां रहती है उसके घर के यहाँ वो आते है उसका घर बन होता है वहाँ फिर एक लड़की आती है जो उस घर को ओपन करती है उस ओरत की ये बेटी होती है ये घर में जाती है और Hank उससे पूछता है कि तुम्हारी मदर कहा है उससे अंदर आना होता है पर वो लड़की पहले उसका बैच पुछती है उसके बाद ही उसे अंदर आनी देती है ये लड़की बहुत ही केरफुल होती है जब ये अंदर आती है तब उनसे जादा कुछ बोलती नहीं ये अपनी जो भूख होती है वही पढ़ने लग जाती है ये जो भूख को पढ़ रहे होती है ये बहुत ही famous होती है और हैंक इस भूख को अपनोटिस करता है मैं आपको यही बता दूँ कि ये जो छोटी लड़की है इसी का नाम ही Skyler है जैसे हमने movie के first में देखा था कि किसी आदमी के साथ वो intimate हो चुकी थी तो यही वो Skyler है फिर हैंक उससे question पूखना start कर देता है वो कहता है कि जो आदमी मर चुका था क्या तुम उसे जानती हो वो कहती कि हाँ मैं उसे जानती हूँ फिर पूखता है कि तुम उसे कैसे जानती हो वो कहती है कि वो कभी-कभी यहाँ आया करता था थोड़ी देर में Skyler की मदर भी वहाँ जाती है Skyler की मदर वहाँ आकर उनसे पूखती है कि तुम लोग यहाँ क्यों आये हो फिर उसे कहते है कि तुमने उससे पैसे लिए थे और कभी पेबैक नहीं किया था तो इसी वज़े से हम इंवेस्टिगेट करने के लिए आये है फिर सकाईलर की मदर डिटेक्ट्डू को बाहर जाने के लिए बोलती है वो अंदर आकर सकाईलर से बात करती है वो कहती है कि तुमने कुछ पताया तो नहीं न Skylar कहती कि नहीं मैंने कुछ भी नहीं बताया है Skylar फिर कहती है कि कुछ पैसों के लिए हम अब ये सब नहीं कर सकते उसकी मदर उसे पच्छी जाते हो बोलती है कुछ पैसे अगर बैसे नहीं होगे तो तुम क्या स्टीट पर होगी तुम्हें अपना माउथ शट रखना है कुछ भी तुम्हें किसी को कुछ भी पताना नहीं है फिर ये कहे कर उसकी मदर वहाँ से चली जाती है इसके बाद मूवी की प्रेजेंट में हम फिर से आ जाते है और हमें स्काइलर एक स्कूल में टीचर है ये दिखाया जाता है वाल्टर हमें एक ट्रेंड स्टेशन पर दिखता है और आज उसका बड़े होता है एक लॉकर में हो जाता है और वहाँ उसके लिए एक गिफ्ट रखा हुआ होता है वो देखकर उसके चेहरे पर स्माइल आ जाती है नेक सिन में हम देखते हैं कि एक मिलेनर आदमी अपने हिलिकॉप्टर से नीचे उतरता है वो एक जगा जाता है जहाँ पर बड़ा सा कॉम्पलेक्स बनाने वाला होता है उसने एक डिलेक्टिव को हायर किया होता है उसे वो बात करता है तो डिलेक्टिव से कहती है कि मुझे एक चीज गलत लगी थी यह जो डिलेक्टिव होती है इस मिलेनर ने क्यों हायर की होती है इसके मीचे एक रिसन है जो अपनी Skyler होती है वो इस Millionaire के साथ सोती हुई हमें पहले सीन में दिखी थी यानि कि इन दोनों में रिलेशन्शिप है और अपनी रिलेशन्शिप को आगे लेकर जाना चाहता है तो इसलिए उसका background चेक करकर उसमें कुछ गडबर तो नहीं है यह वो चेक कर रहा होता है इसी वज़े से इस investigator को उसने hire किया होता है तो investigator उसे कहती है कि जो Skyler है यह adopted है यह जब वो कह देती है तो millionaire वहाँ से चला जाता है और इस director को और भी काम करना होता है यह millionaire फिर Skyler से मिलने आता है Skyler एक fashion designer होती है और उसके लिए एक बड़ा सा showroom में खोल कर दे रहा होता है तो Skyler इसके लिए उसे thank you बोलती है वो कहती है कि छोटा सा भी अगर तुम कर देते तो भी ठीक रहता इतना बड़ा तुमें करने के कोई भी ज़रूरत नहीं थी millionaire उसे कहता है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है सिर्फ thank you मुझे चलेगा next scene में हमें देखता है कि Skyler का जो भी routine होता है वो जहाँ भी जाती है वो यह private investigator उस पर हमेशा नजर रख रही होती है Walter जो होता है वो एक बार में काम करता है उसकी girlfriend भी उसके साथ वही काम करती है फिर से हमें movie past में दिखाए गई है 15 years past में हम जाते है और हमें दिखता है कि जो Hank है वो जिस आत्मी मर चुका था उसके घर पर आया है वो उसके wife से मिलता है वहाँ का जो servant होता है उससे भी वाति करता है वो उनसे पूछता है कि जब यह murder हुआ था तो तुम सब लोग क्या कर रहे थे तो उसे कहते हैं कि हम Animal Kingdom देख रहे थे फिरे डिडिक्टू पुछता है कि इस पर कौन सा show चल रहा था उससे कहते है कि एक monkey था उसका baby मर चुका था तो उसे ड्रैक करते होए जंगल से जा रहा था यही show यही episode चल रहा था विक्टिम का जो बेटा होता है वो नीचे नहीं होता तो उपर जाकर अपने रूम में वो homework कर रहा होता है तो Hank वही भी आ चाता है जो वह वहाँ पहुचता है तो वहाँ वही book दीखती है जो Skyler के पास थी Hank फिर उस लड़के से अपना नाम पुछता है वो उससे कुछ question पुछना चाता है पर जो victim था उसका जो servant है वो वहाँ जाता है वो उससे disturb कर देता है उससे उसे बात नहीं करने देता यह जो बच्चा है इससे का नाम Walter है जो हमें movie के present में दीख रहा है जिसने एक आदमी का अभी हभी murder किया है यह वही Walter है यह जो servant होता है जाते जाते डोर में उससे बात करकर जाता है Walter को कहता है कि हमने जैसा रियल सल किया है वैसा ही तुमने बताया नहीं उससे पूछ रहा होता है फिर नेक सिन में हम फिर से movie के present में आ जाते है जैसा हमने देखा था एक आदमी का murder हो चुका था Walter नहीं उस आदमी को मारा है और यह जो आदमी अभी अभी मारा है यह वही servant था जो 15 साल पहले Walter के घर में काम कर रहा था Walter ने उसी के servant को मार दिया है अब यह servant के case के लिए जो detective है वो Walter की mother की यहां आय हुआ होता है उसके mother से question पूछ रहा होता है फिर उसे question करता है और पूछता है कि जब तुमारा husband मर चुका था तो उसके बाद तुम सर्वन के साथ रही थी उसे कहती कि हाँ तमी यंग थी फिर वो पूछता है कि तुमारे son का क्या वो अब कहा है Walter की mother को वो कहा है यह मालूम नहीं होता फिर डिडिक्टू पूछता है कि क्या वो अपने father से प्यार करता था वो कहती है कि हाँ वो उससे पैर करता था फिर जो मदर होती है उसे एक्वेस्टन जादा होने लग जाते है तो डिडिक्ट्टू को जाने के लिए बोलती है फिर से हम 15 साल पहले तक पहुच जाते हैं वहाँ पर जो छोटी स्काइलर होती है वो अपने मकान मालिक के हाँ आती है उसे कहती है कि डोर बन हो चुका है और मेरी मदर कहा है मुझे पता नहीं पुलिस मुझे मेरे घर का डोर ओपन कर दो फिर वो मकान मालिक उसके साथ जाता है और जब वो डोर ओपन करता है तो Skyler की मदर वहां मरी हुई पड़ी हुई होती है जो gas होता है वो on होता है और सबको लगता है कि यह suicide है पुलिस वहां आती है और Hank भी यहां होता है Hank पुरा crime scene देखता है और वहां उसे एक lighter मिलता है इस पर जो sign मना होता है यह जो पहले victim था उसके belt पे भी था यानि कि Skyler की मदर अब मरी है इसके खिलाफ और एक evidence उसे मिल गया है अब यह जो case होती है इस case में एक evidence जो थी वो यह औरत ही थी यानि कि Skyler की मदर ही थी तो अब यह मर चुकी है तो इसी वज़े से वो अब यह case बन कर दे रहे होते है पर अब भी हैंक को लग रहा होता है कि यहाँ कुछ तो गड़ बढ़े है उसे satisfied नहीं लग रहा होता Skyler की मदर ने suicide नहीं की है ऐसा उसे लग रहा होता है यहाँ में हैंक का बाढ़ना जोता है वो बोलता हो दिखता है कि उसने एक taste ली है जिससे वो एक superior officer बन सकता है उसका promotion हो सकता है हैंक इसे इतना भी seriously नहीं लेता हैंक फिर भी इस case पर काम कर रहा होता है जब वो murder scene की photograph देखता है तब उसे पता चलता है कि अगर gas on था तो उस पर जो curry थी वो boil होकर उसे नीचे गिर जाना चाहिए था ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ था ये चीज वो अपने superior को कहता है उसका superior उसके मानता नहीं और कहता है कि ये case burn हो चुकी है तुम्हें इतना ज़ादा इस पर सोचना नहीं है उसे case burn करने के लिए बोल देता है हैंक इस पर cheat जाता है उसी ये नहीं करना होता और वहाँ से वो चला जाता है हैंक फिर जी शिपर Walter की फादर मरे थे वो शिपर आ जाता है वहाँ उसने अपने बेटे को लाया हुआ होता है जिस chimney से murder आया था उसी chimney से एक बच्चा ही जा सकता है तो इसलिए वो अपने बच्चे को वहा लाता है उसके बच्चे को क्रिस्मस के लिए एक बासिकल चाहिए होती है तो इस लालच में वो एक काम करने के लिए रेडी होता है हैंक का सन जब नीचे उतर रहा होता है तो हैंक उतना जादा उस पर ध्यान नहीं देता वो smoking कर रहा होता है और बहुत irresponsible होता है तो उसका बच्चा वहाँ से गिर जाता है और वहाँ नीचे गिर कर वो मर जाता है फेसे हैं movie के present में आते हैं और जो direct to थी वो millionaire के पास आय हुए होती है और उसे कहती है कि जो skyler है उसका एक stalker हुआ करता था फिर वो millionaire से कहता है यह जो stalker है इसके बारे में तुम सब कुछ पता करो और इसका सब सही ठीका ना लग जाना चाहिए वो millionaire कहता है कि जब भी मैं skyler के पास जाता हूँ तो मुझे कुछ अलग लगता है मुझे फिलिंग अब नहीं चाहिए तो इसलिए उसे closure चाहिए होता है इसी वज़े से stalker का पता लगा कर उसे ठीकाने लगाने के लिए इस investigator को बोल रहा होता है नेक सिन में हम दिखता है कि जो servant था उसका case जो investigate कर रहा है वो detective अब Walter के पास आया हुआ है Walter से पूछता है कि जब वो servant मरा था तब तुम कहा थे Walter कहता है कि तब में सोय हुआ था Walter की नेक पर एक निशान होता है वो भी यह detective नोटिस करता है यह जो detective होता है फिर वो हैंग के पास आता है अब 15 साल गुजर चुके है तो हैंग की भी अब age हो चुकी है उसे diabetes है और इससे उसे तकलिफ होती रहती है वो हैंग के पास जाता है और उसे कहता है कि जब तुम इस case पर थे यानि Walter के father जो मर चुके थे उस case पर जब तुम थे तब तुम्हारे बच्चे के मर जाने के बाद दो साल तक तुमने इस case को परसु किया था तुमारा divorce भी हो चुका था फिर भी तुम इसी case पर लगे पड़े थे तो उससे वो पोच रहा होता है कि क्या उसे कुछ जादा मालूम है पर हैंग उसे कुछ भी information नहीं देता और चले जाने के लिए ignore कर देता है जो millionaire होता है उसकी एक बेटी भी होती है वो scholar के साथ अब है तो उसकी बेटी को यह अच्छा नहीं लगता scholar उसके बेटी को school से घर लेकर जा रही होती है क्योंकि वो semi school में यह पड़ाती है और millionaire की बेटी भी वही पड़ती है तो इसके लिए scholar उसे घर छोड़ रही होती है तो इन दोनों में नहीं पड़ती है तो वो बेटी उसे कहती है कि तुम्हें मेरे साथ pretend नहीं करना है तुम जो smile कर रही हो वो भी fake है यह मुझे पता है next scene में हम देखते है कि डिरिक्टू अब उस सर्वन के घर पर आया हुआ है और crime scene को अभी भी investigate कर रहा है इसके बाद एक week बीत जाता है हैंग को लगता है कि इस डिरिक्टू को उसे मदद करने जाहिए इसके लिए जब वो उसकी inquiry करने के लिए call करता है तो उसे पता चलता है कि डिरिक्टू मर चुका है हैंग फिर इस काम में फिर से लग जाता है हैंग फिर वॉल्टर की मदद को मिलने आता है कि जब तुमने मुझे बताया था कि तुम Animal Kingdom देख रही थी तो मुझे शक गया था तो मैंने Animal Kingdom के सब एपिसोड देख लिया और मुझे वो मिल भी गया उसे बता रहा होता है कि मुझे प्लीज बता दो कि उस दिन क्या हुआ था पर वॉल्टर की मदद उसे कुछ भी नहीं बता रही हुती फिर नेक सीन में हम दिखता है कि जो डिरेक्टू मिसिं है उसे वॉल्टर गाड रहा होता है ये एक garden होती है जहाँ उसे गार देता है फिर next scene में हम दिखता है कि millionaire और skyler दोनों intimate हो चुके होते है तो millionaire उसे पूछता है कि तुम मुझसे क्यों प्यार करती हो फिर skyler कहती है कि तुम बहुती रीच हो इसलिए में तुमसे प्यार करती हो तो वो पूछता है कि तुम में कितने पैसे चाहिए skyler कहती है कि मुझे कभी भी बैसो की चिंता ना करनी पड़े इतने पैसे अगर मेरे पास आगए तो मुझे कोई भी चिंता नहीं होगी फिर हमें देखता है कि इस millionaire को call आ जाता है skyler का जो stalker था वो अब पकड़ा जा चुका है जो हैंक है वो अभी भी investigation कर रहा है तो जो millionaire ने private investor हायर किया होता है वो उसे वहाँ देख लेती है और उसे बेहुश करने के कोशिश कर लेती है पर हैंक उसे ही पकड़ लेता है और जो भी उसने investigate कर रखा होता है वो सब देखता है वाह उसे पता चल जाता है जो skyler है उसने अपना नाम change करकर अब वो रह रही है millionaire के साथ वो relationship में है और वो millionaire उसे शादी भी करना चाता है यह सब information अब उसे मिल चुकी है skyler जिस building में रहती है उसी building के next building में हमें Walter देखता है वो दोनों एक दूसरी को खिड़की से देख सकते है यह हमें पता चलता है हैंक को अब पता होता है कि skyler का जो stalker था वो भी पकड़ा जा चुका है तो इस stalker से वो मिलने के लिए जाता है यह stalker उसी यहाँ कहता है कि मैं उसे प्यार करता था इसलिए मैं उसके आगे पीचे गुंता था पर जो real stalker था वो अलग ही था कि अगर तुम उसे देख सको तो क्या पहचान जाओगे यह stalker भी यहाँ हा कहता है हैंक को अब यहाँ पता चल चुका है कि Walter और Skyler इन दोनों में कुछ ना कुछ तो relationship है जो private investigator होती है वो Skyler के पुराने स्कुल में आती है वहाँ के एक teacher उसे कहती है जो Skyler थी और Walter यह दोनों एकी स्कुल में पढ़ते थे Walter के father को Skyler की मदर ने मारा है इसी वज़े से एकी स्कुल में रहना इन दोनों के लिए बहुत difficult था Skyler को बच्चे तंग करते थे उसका जीना उन्होंने हराम कर दिया था पर Walter ने कभी भी उसे तंग नहीं किया था फिर हमें Walter उसकी girlfriend के साथ दिखता है वो intimate हो जाते है यह खतम हो जाने के बाद उसकी girlfriend उसे पुछती है कि क्या तुम कभी भी satisfied नहीं होते वो से Skyler के बारे में बता होता है वो कुछती है कि तुम उसके साथ जब थे तब वो कैसा था जो Walter होता है वो Skyler से बहुत ही प्यार करता है वो किसी औरत के साथ satisfied है नहीं हो सकता फिर next scene में हम दिखता है कि Skyler और Millionaire दोनों कार में सफर कर रहे होते है जब ये कार में होते है तब कार के brakes फेल हो जाते है इन दोनों का accident हो जाता है वो सकाइलर फिर इस Millionaire को गाड़ी से निकालती है और उसे बचा लेती है उसके पास एक device होता है जिससे ये सब हो चुका होता है इसका मदलब जो break fail होए थे ये Skyler नहीं plan किया था अब होस्पिटल में होते हैं तो Millionaire Skyler से बहुत ही thankful होता है और उसे ये जता कर देता है वहाँ फिर उस Millionaire की private investigator रहती है वो Skyler को सब सच चच बताता है कि मैंने तुम पर investigating करने के लिए ये सब क्या था वो Skyler को सब सच बताता है वो कहता है कि मैं तुम्हें investigate कर रहा था Skyler को भी इससे कुछ फरक नहीं पड़ता फिर उससे कहती है कि मेरी मदर मर जाने के बाद मैं मेरे एंड की यहा रह रह रही थी उसकी एंड जो होती है उसके husband भी मर चुकी होते है तो उसके husband का जो name होता है यह Skyler ले ले थी है Skyler की mother मर चुकी थी और उसके end का husband मर चुका था तो एक दुसरे का यह सहारा बन जाते है Skyler की mother और Skyler के end का husband दोनों मर चुके थे तो एक दुसरे का यह सहारा बन चुके थे उसकी end ने फिर उसको adopt कर लिया था इसी वज़े से उसने अपना नाम भी change कर लिया था investigator ने Skyler के खिलाव जो भी कुछ सबूत इकटा किये थे अब वो पूरे इस statement से, इस story से अब वो सब feel हो चुके है क्यानि कि अब वो Skyler बस शक नहीं कर सकता Skyler ने अभी-अभी उसकी जान बचा ही है तो इसलिए वो उससे propose कर देता है उसे शादी के लिए वो मना लेता है Millionaire की जो बेटी होती है, वो Skyler से कहती है कि as a mother, मैं तुमें कभी भी accept नहीं कर पाऊंगी अब ये private investigator है, तो इसे अब Millionaire ने job से हटा दिया है पर फिर भी उसे लग रहा है, इसमें कुछ तो गड़ बड़ है फिर वो Hank से मिलने आई हुए होती है वो उसे कहती है, कि अगर तुम मुझे मदद नहीं करोगे फिर भी वो पता कर ही लूँगी Hank भी उसकी मदद करने के लिए मान जाता है वो उसे अपने घर पर लेकर आता है वो अपने investigation की सब files वगरा उसे दिखाता है इस file में Walter के father जब मरे थे वहाँ उसे एक cassette मिली थी वो cassette फिर उस private investigator को सुनाता है वो जो cassette होती है, इसमें noise होता है पर इसमें जो background होता है, उसने clear कि होता है यहाँ उसे Walter की आवाज सुनाई देती है यानि कि इसे पता होता है कि जिस दात Walter के father मरे थे उसके साथ Walter था फिर वो private investigator को कहता है कि Walter के father को Walter नहीं मारा था यही simplest explanation है और यही sense करता है यह सब Walter सुन रहा होता है वो नीचे ही अपने गाड़ी में होता है उसने एक device Hank के apartment में भी plan किया होता है इसे वो सब सुन सकता है कैलर का जो shop होता है उसका अब सब कुछ interior decoration सब हो चुका होता है उसकी grand opening होने वाली होती है next scene में हम देखते है कि Walter Hank के घर पर आ चुका है Hank के घर पर आकर वो देख रहा होता है कि Hank ने क्या-क्या investigate कर रहा है वहाँ उसे समझ में आ जाता है कि Hank को पता है कि वही real killer है जो private investigator होती है अब उसे पता चल जाता है कि Skyler ने वही accident millionaire का करवाया था तो ये call करकर अब हैंग को बताती है Hank उसे कहता है कि तुम मेरे apartment में जाओ वहाँ कीज में ने रखी है वो लेकर तुम apartment में रुको Hank फिर अपने superior के पास जाता है उसे जाकर सब पताता है कि Walter ही है जिसने उसके father का murder किया था उसका superior अभी में मानने रहोता Hank उसे कहता है कि जिस आदमी को यानि कि servant को मार दिया गया था उसके हाथ में एक DNA मिला था उस DNA को अगर हम Walter से match कर पाए तो Walter ही real killer था यह हमें पता चल जाएगा पर उसका superior इसके लिए मानने रहोता उसका superior होता है उसका friend ही होता है जैसे हमने previous में देखा था कि उसके friend कुछ entrance exam दे रहा था उसका friend उसे समझाता है कि अब बहुत साल गुजर चुके है तो मैं इस case को drop कर देना चाहिए कि मुझे यह drop करना ही पड़ेगा क्योंकि अब Hank को जादा दीख नहीं रहा होता वो applying हो रहा होता है Nixon में हम देखते है जो private investigator थी वो Hank की घर पर पहुच चुकी है पर अब वहाँ already Walter आ चुका था Walter वहाँ poisonous gas पहला देता है और खुद एक mask पहन लेता है जब वह private investigator वहाँ पहुचती है तो वह बेहोश हो जाती है वही मर जाती है इस private investigator का Hank से ही phone चल रहा होता है तो Hank को पता चल जाता है कि इसे मानने के लिए कोई आया है Hank भाग कर वहाँ पहुचता है पर वहाँ उस घर पर उसे कुछ भी नहीं मिलता नेकसिन में हम फेस से देखते है कि Walter अब इस private investigator की body गाड रहा है यह जो जहाँ गाड ता है वहाँ एक garden होती है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि Skyler अपने classroom में आती है मिलिनेर के जो बेटी होती है उसने board board रिखा होता है कि Skyler की mother एक murderer थी इससे वह बहुत ही disturb हो जाती है और उसे Walter को message देती है और उसमें लिखा होता है कि उसे उस मिलिनेर को बेटी को मार देना है फिर Walter और Skyler रस्ते के आर पर एक दुसरे को देखते है और फोन पर बात करते है Walter से कहता है कि हमारा जो भी plan है ये worth it मुझे अब नहीं लग रहा मैं किसी बच्चे को नहीं मार सकता Skyler उसे कहती है ये एक last काम तुमें करना पड़ेगा इसके बाद हम एक happy ending हमारी हो जाएगी इसका plan होता है millionaire के पास वो शादी करेगी और उसके पास बहुत ही जादा पैसे आ जाएगे और फिर वो उससे divorce ले लेगी फिर वो Walter के साथ रहने वाली होती है Walter से कह रहा होता है कि हम अब यहाँ से चले जाते है और पैसो के कोई भी चिंता नहीं है Skyler उसे कहती है कि यह जो सब मैंने किया है यह मैंने पैसो के लिए यह तो किया है बिना पैसे कि मैं कैसे रह सकती हूँ Walter को यह नहीं करना होता और बहुत दिस्टप होता है जो सब murders Walter कह रहा है अब Walter के मदर को पता है वो Hank को उसके पास बुलाती है वो उसे फिर सब कुछ सच बता देती है वो कहती है कि Walter के फादर जब जेल से बहर आ चुके थे तो वो Walter से मिलेते है Walter को पता था कि उसके फादर Skyler को पसंद करते हैं वो बोलती है कि Walter के फादर को छोटी बच्चिया ही अच्छी लगती थी Skyler की मदर Walter के फादर से पैसे लेती थी और Skyler को उनके पास भेज देती थी फिर Walter के फादर उसका शारीग शोशन करती थे यह जब बात Walter को पता चली तो Walter के फादर को उसने मार दिया जब Walter के फादर को उसने मार दिया था तो उसके जो कपड़े थे वो Walter के सरवन को मिले थे सरवन ने फिर उसकी मदर को ब्लैक मिल किया था इसे वज़े से उन दोनों में रिलेशन्शिप हो चुकी थी Walter ने यह देखा था जब वो बड़ा हो चुका था तब सरवन को उसने मार दिया है वो फिर हैंक को कहती है कि वॉल्टर को तुम अब पकड़ लो स्काइलर जब मिलिनियर की लड़की के साथ घर पर आती है तो वो वाल्टर आय हुआ होता है वो Walter को उस लड़की का रेप करने के लिए बोलती है ये लड़की बहुत ही रिस्ट अब हो जाती है फिर Skyler उसे कहती है ये जो सिक्रेट है यह हम दोनों के बीच में रहेगा जब रात होती है तो Skyler उसके पास जाती है वो अपने कपड़े उतार थी है और उसे जकड़ लेती है वो उसे कहती है कि तुम्हें अब याद नहीं आ रहा होगा कि उसने तुम्हारे साथ कैसे रिप किया था जैसे अब मैंने तुम्हें जकड़ा है ये तुम याद रखो वो उसे कहती है कि जब मैं छोटी थी तब मेरे साथ भी यह हुआ था तुम यह कभी भूल नहीं सकोगी पर अब हम दोनों में यह common है फिर नेक सिन में हम दिखता है कि हैंक अब imagine कर रहा होता है कि कैसे वॉल्टर ने उसके फादर को मार दिया होगा यह सिन फिर हमें दिखाया गया है अपने फादर को देख लेता है जब वो सकाइलर के साथ होता है वो बहुत इगुसे में होता है और चाकू लेकर अपने फादर को मार देता है फिर सकाइलर उसके पास आती है और कहती है यह तुमने तुम्हारे फादर को नहीं मारा है से कहती है कि अब हम दोनों एक दुसरे से नहीं मिलेंगे कुछ भी सीन हमने किया होगा तो हम अगर 15 साल तक इसका प्राहिशित करेंगे तो हम ये एक सीन भुला सकते हैं इसी वज़े से 15 साल तक वो एक दुसरे से नहीं मिलते हैं फिर नेक सीन में हमें दिखता है कि हैंग स्क में trapped है, कभी भी उसे salvation नहीं मिला है, उसे तुम ही save कर सकती हो, यह कहकर वो उसे वहाँ से चला जाता है, निक्सिन में में Walter Skyler को call करता हो दिखता है, उसे कहता है, कि अगर मैं तुम से प्यार नहीं करता, और अगर मैं मेरे father को नहीं मारता, तो मेरे साथ क्या होता, वो अब second doubts कर रहा होता है, जो भी चीज़े उसे करनी पढ़ रही है, वो उससे उसलों के खराफ होती है, फिर भी वो Skyler से प्यार करता है, इसी वज़े से वो यह सब कर रहा है, उसका पार्टनर भी अब Walter को जेल होनी चाहिए, इसके लिए राजी हो जाता है, Walter ने जो भी सब dead bodies अगर तुम मेरे साथ नहीं होते हैं, तो यह सब मैं नहीं कर पाती है, मैं जी नहीं पाती है, तुमने मुझे साहरा दिया है, इसलिए उसे वो थैंक्यू कह रही होती है, यह कह कर उसका जो shop है, उसका inauguration अब होने वाला है, तो इसलिए वो उसे invite करकर वहाँ से चली जाती ह अब हैंक का plan होता है, कि जो सकाइलर का inauguration है, वो जीस date पर था, उसी date पर Walter के father भी मरे थे, यह उन दोनों के लिए अब special day होने वाला है, तो इस date पर Walter भी इस inauguration में आएगा, तो वहाँ बहुत सारे police officer वहाँ उसने तेनाद किये होते हैं, यह सब उस inauguration पर नजर रख रहे हो उसके पीछे भागते हैं, पर हैंग figure out कर लेता है, यह एक छलावा है, वो भीड को देखने लग जाता है, और वहाँ उसे Walter भी मिल जाता है, Walter के पीछे भागता है, और एक room में वो जाते है, Walter उसे वार कर देता है, वो Walter को समझाने के कोशिश करता है, कि तुम्हें अब salvation ढ दून लेना चाहिए, उसे पता होता है कि वो hurt हो रहा है, इसलिए उसे कहता है, कि Skyler भी इसके लिए मान जाएगी, वो भी समझ जाएगी, तुम्हें इतना hurt होने की कोई भी जरूरत नहीं है, पर Walter से कहता है, कि Skyler की new life में हम दोनों ही एक ही link है, जो यह सब बरबाद कर सकत है, Walter हैंक को मार ही देने वाला होता है, तब ही Hank के सब साती वहा जाते है, Walter वहा भागता है, rooftop पर आता है, rooftop पर आने पर Hank उसे कहता है, कि इससे सिर्फ महीं निप्टेने वाला हूँ, Hank Walter को समझाने के गोशिश करता है, पर Walter उसे कहता है, कि जब Sun अपने highest point पर होता है, जब वो आकाश में सबसे उपर होता है, तब उसके नीचे की जो shadow होती है, वो किसी को भी नहीं दिखती है, इसका मतलब है, Skyler अब अपने career के सबसे बड़े मुकाम तक बहुत चुकी है, वो अब बहुत ही powerful है, मिलिनेर से अब उसकी शादी हो चुकी है, तब वो बहुत ही powerful है, उसके नीचे कुछ भी shadow होगी, उसने कुछ भी गलत काम की होगी, फिर भी वो powerful है, वो white चमक रही है, तो उसकी shadow किसी को भी नहीं दिखेगी, अब हैं पता है कि Murder को और Skyler को Walter की एक link है, जो से connect कर सकती है, तो Skyler का जो event चल रहा होता है, उसी event में वो गिर जाता है, मिलिनेर की जो बेटी होती है, वो वहाँ Walter को पहचान लेती है, पर Skyler उसे दबा देती है, हैंग को पता चल जाता है कि ये लड़की उसे जानती है, हैंग फिर Skyler से कहता है कि अभी तो तुम सच पता दो, Skyler कहती कि मै इसे नहीं जानती, फिर हमें एसकेलेडर से उपर जाती हो दिखती है, यानि कि Skyler अपने लाइफ से मुहान कर चुकी है, और वो पुराने चीज़ों में नहीं उलजना चाती है, अब मुवी का एक flashback का सीना में दिखता है, जहां पर Water और Skyler कॉलेज में होते हैं, और एक द चुका है, यहीं मुवी खतम हो जाती है, तो बहुती बेस्ट मुवी थी, अगर आपको यह मुवी अच्छी लगी हो, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजेगा, और भी अगर एसी interesting मुवी आपको देखनी हो, तो प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीज और बेल नोटिफिकेशन आइकोन भी दबा दीजिए, यानि कि और भी मुवी आपको देखने को मिल जाए, हम फिर से मिलेंगे और एक मुवी के साथ, तब तक लिए, ठैंक यू, शुक्रिया और गुडबाए